मेरे पास कल ये 20 पेज की एक बुक आई थी PDF में, जिसे मैंने सिर्फ 6 पेज के अंदर print किया है और ये print किया है मैंने booklet printing के अंदर। यहाँ पे मेरे हाथ में जो आप ये बुक देख रहे हो, ये असल में एक 20 पेज की किताब है जिसे मैंने booklet printing के माध्यम से अपने जो नॉर्मल printer है घर का उससे print किया है। इसमें एक बहुत अच्छी चीज़ ये भी होती है कि आपका एक तो पैसा बचता है, यानी कम पेज में आप print करते हो, पेपर बचता है, उसके साथ में आपकी जो printer की इंक है वो भी बच जाती है और आप घर पे बड़े आसानी के साथ अगर अपने PDF नोट्स को, कुछ ई बुक्स हैं उनको अगर घर पे पढ़ना चाहते हो बिना मोबाइल फ़ोन के, अपनी आंखों को बिना ख़राब किए, जितनी देर तक पढ़ना चाहते हो उतनी देर तक पढ़ सकते हो। तो अगर आप भी अपने PDF नोट्स को print करना चाहते हैं इस तरह के booklet printing में और पैसा, इंक और पेपर तीनों चीज़ बचाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। तो यहाँ मेरे पीछे Computer में देख रहे हैं कि मेरे पास Computer फंडामेंटल का एक PDF फाइल है जिसमें फंडामेंटल से रिलेटेड बहुत सारे नोट्स हैं और ये फाइल बिल्कुल आपको फ्री में मिल सकती है। नीचे telegram channel का लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके चैनल ज्वाइन करिए, ऊपर फाइल पिन है, वहाँ से उसको डाउनलोड कर लीजिए। अब इस फाइल को अगर आपको print करना है booklet printing में तो सबसे पहले आपको चाहिए आपके Computer में एक्रोबेट रीडर, और ये एक्रोबेट रीडर कोई भी हो सकता है, अडोबे का कोई भी वर्जन का आप उठा लीजिए। यहाँ पे हम लेटेस्ट एडोब रीडर का यूज़ करने वाले हैं, एडोब रीडर डीसी का। चलिए समझ लेते हैं।
तो अडोब रीडर का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाके आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको डाउनलोड रीडर का बटन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करिए और डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद इसको Computer में इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल आप करेंगे तो ये कुछ इस तरह का आपको दिखाई देगा। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है, अगर इसका आपको अलग से वीडियो चाहिए, इसके सारे ऑप्शंस के बारे में आपको जानना है, अच्छे से इसको समझना है, तो मैं इसका अलग से एक वीडियो भी बना दूंगा। फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे अपने Computer फंडामेंटल की बुक को ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ आप ऊपर देख सकते हो इस बुक में 21 पेज दिए गए हैं और मैंने बुक को बड़े मन से डिज़ाइन किया है। आप देखो तो इस पर बहुत सारे कलरफुल फोटोग्राफ्स भी हैं और बहुत सारी जो जानकारी है Computer की फंडामेंटल की वो यहाँ पे दी गई है। तो इसलिए इसको एक बार डाउनलोड करके देख लेना, एक तो आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी, दूसरा आपको बहुत सारी काम की चीज़ें भी मिल जाएंगी। तो अभी हम इसको booklet printing में print करने वाले हैं। सिंपल आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे दिए गए इस printer के बटन पे क्लिक कर देना है या कीबोर्ड से कंट्रोल पी को प्रेस कर देना है। जैसे आप कीबोर्ड से कंट्रोल पी प्रेस करोगे तो यहाँ पे आपके सामने इस तरह का एक printing का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं और सीधे-सीधे एक booklet का ऑप्शन भी दिया गया है जो कि यहाँ पे है। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे, अगर आपका printer डबल साइड print करने के लायक होगा, अनेबल्ड है अगर आपका printer बोथ साइड print करने के, तो तो कोई दिक्कत ही नहीं है, आपको सिर्फ एक बार पेज लगाने हैं और वो अपने आप दोनों साइड print करके आपको दे देगा। लेकिन नॉर्मल जो printer है आपके घर में, चाहे वो इंक जेट हो चाहे वो लेज़र जेट हो, तो उसके लिए आपको फ्रंट साइड और बैक साइड का ध्यान रखना है। ये आप जब यूज़ करोगे तभी आप अच्छे से print कर पाओगे। अब देखो जैसे मैंने फ्रंट साइड यहाँ पे लिया तो इस बुक के जो आगे आगे के पेज थे वो यहाँ पे मुझे डिस्प्ले होने लग गए हैं। आपको दिखाई दे रहे हैं ये सारे पेजेस इस तरह से दिखाई दे रहे हैं और यहाँ पे शीट वन फ्रॉम शीट सिक्स लिखा आ रहा है, क्योंकि ये 21 पेज की बुक है। अब हम उसको डिवाइड बाई फोर करेंगे तो वो कुल मिला के छः पेज में रह जाएगी। टोटल इसको छः पेज चाहिए होंगे print करने के लिए आगे पीछे। अब यहाँ से जैसे आप print करोगे तो आपके printer से print निकलने शुरू हो जाएंगे। तो चलो एक बार मैं आपको print करके दिखा देता हूँ, फिर printer पे भी आपको समझाऊंगा कि किन चीज़ों का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। भाई यहीं पे थोड़ा सा आपको ट्रिकी लगेगा ये।
तो आप देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे एक ब्रदर का ऑल इन वन printer है जिसमें कि स्कैनर और laser printer दोनों है। वैसे ये printer बोथ साइड printing करने को सपोर्ट करता है, यानी एक बार में आप इसमें print आउट दे दोगे तो ये आगे पीछे अपने आप से खुद से print कर देगा। लेकिन मैं इसको एज अ नॉर्मल printer आपको print करके दिखाऊंगा जैसा कि आपके घर पे होगा। तो सबसे पहले तो एक चीज़ आपको चेक करनी है कि यहाँ पे ट्रे को ओपन कर लीजिए। देखो कुछ प्रिंटर्स में क्या होता है कि printer पेज के टॉप पे print करता है और कुछ प्रिंटर्स में जो printer है जो आपने यहाँ पे ऐसे पेज लगाया है इसके पीछे print करता है। तो आपका printer कहाँ पे print कर रहा है उसके लिए सिंपल आपको एक चीज़ करनी है कि जहाँ पे आपका पेज है उसके कॉर्नर पे पेन से एक छोटा सा निशान लगा दीजिए इस तरह से, जैसे मैंने ये यहाँ पे लगाया है अभी। तो इस ट्रे को फ़िलहाल के लिए हम क्लोज़ कर देते हैं और अपने Computer से print आउट देते हैं। तो देखिए अभी हमने print दे दिया है और हमारे जो print आउट हैं वो निकलने शुरू हो गए हैं। तो यहाँ पे print जो है निकल आए हैं, लेकिन यहाँ पे आपको एक चीज़ समझनी होगी। मैं print आउट को printer के ऊपर रखता हूँ कि जो मेरा सबसे ऊपर वाला पेज था यहाँ पे वो मेरा सबसे नीचे आ गया है। तो आप देख रहे हो कि मैंने एक पेज के ऊपर निशान लगाया था यहाँ पे इस तरह का, और ये निशान यहाँ पे आ गया है। तो यानी कि जो सबसे टॉप वाला पेज होता है वो सबसे नीचे चला जाता है और सबसे नीचे वाला जो पेज है वो टॉप पे आ जाता है। अब आपको करना क्या है, क्योंकि ये जो printer है वो पेज के नीचे वाली साइड में print कर रहा है, तो ये पेज जो है इस तरह से पलट लेना है। आप देखो यहाँ पे print आउट होके आ गया है। और क्या करना है, इसको ठीक से मैनेज करके आपको ट्रे को ओपन करना है इस तरह से, और ये पेज इस तरह से आपको ट्रे के अंदर लगा देने हैं और ट्रे को क्लोज कर देना है। तो मैंने पेज को पलट दिया है, फ्रंट पेज सबसे ऊपर आ गया है, अब उसके ऊपर print होना शुरू होगा। अब चलिए हम दोबारा से print आउट देते हैं, लेकिन एक चीज़ का और भी ध्यान रखते हैं।
तो अभी मुझे यहाँ पे printer के आइकन पे जाना है और यहाँ पे जो हमने फ्रंट साइड लिया था उसकी जगह हमें यहाँ पे बैक साइड ओनली पे क्लिक करना है। अब देखो यहाँ पे बैक साइड print होना शुरू हो जाएगी। इसके बाद सिंपल मुझे यहाँ से print करना है।
अब देखिए हमने बैक साइड पे print आउट का कमांड जो है वो दे दिया है। अभी हमारा printer प्रोसेस करके print निकालेगा, फिर उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या करना है।
तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि हमारे पास जो 21 पेज का डेटा था वो सिर्फ 6 पेज के अंदर print आउट होके आ गया है। अभी हुआ क्या है कि पहला पेज तो ऊपर चला गया है और जो ऊपर वाला पेज था वो नीचे चला गया। तो एक छोटी सी सेटिंग और आपको इसमें करनी है, नहीं तो आपको इसमें क्या दिखाई देगा कि जो print आउट है वो उल्टे सीधे दिखेंगे। देखो पेज नंबर 15 के बाद पेज नंबर 12 आ रहा है। कुछ नहीं करना आपको, सिंपल सबसे ऊपर वाले पेज को उठाओ, नीचे रख दो, उसके बाद उसके बाद वाले पेज को उठाओ, उसके ऊपर रख दो, ऐसे करके आपको सारे पेज का क्रम इस तरह से सेट कर लेना है। ये हमने ये रखा, फिर उसके बाद आप देखो कि पेज नंबर 2 आ गया, फिर उसको रखा, फिर पेज नंबर 1 को हमने इसके ऊपर रख दिया। तो यहाँ पे क्या होगा, जो क्रम था वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इनको हम सही से कर लेते हैं पेज को, और इसके बाद क्या करेंगे, इस booklet को हम यहाँ से बीच से इसको फोल्ड कर देंगे अच्छे से। तो आपको यहाँ पे मैं booklet दिखा देता हूँ, ये इसका फ्रंट पेज आ गया है और यहाँ पे आप देखो ये प्रस्तावना है। इसके बाद यहाँ पे विषय सूची है जो पेज नंबर 2 पे है। इसके बाद हम पेज को और पलटते हैं, यहाँ पे आप देखो Computer का परिचय है, उसके बाद पेज नंबर 3, पेज नंबर 4, और जैसे जैसे आप पलटते जाओगे तो जो आपके पेज हैं वो क्रम से आपको दिखते जाएंगे। इस तरह से आप सारा booklet को अगर आप देखोगे तो इस तरह से ये print होगी। और अगर आप बीच से कोई पेज उठा लोगे तो असल में जो print आउट है वो इस तरह से निकलता है कि पेज नंबर 5 के साथ में पेज नंबर 18 print हुआ है। इसी तरह से अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं तो पेज नंबर 9 के साथ में पेज नंबर 14 print हुआ है। सो, इस तरह से आप जो booklet printing है वो करके अपने पेज, टाइम और इंक दोनों को बचा सकते हैं। तो देखा आपने कितना सरल तरीके से हमने सीखा कि कैसे आप बहुत सारे पेजों को बहुत कम जगह में print कर सकते हो, अपनी इंक बचा सकते हो, पेपर बचा सकते हो और अपनी आंखों को भी आराम पहुंचा सकते हो, क्योंकि मोबाइल फ़ोन पर ज़्यादा देर तक पढ़ने से आंखें खराब ही होती हैं, कुछ ना कुछ फ़र्क तो पड़ता ही है। तो ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। आप कमेंट करके आपको ये बताना है, थोड़ी सी आपकी जिम्मेदारी है कि आपको और किन टॉपिक्स पे वीडियो चाहिए, कहाँ आपको परेशानी आती है, जो डेली बेसिस के आपके काम होते हैं ऑफिस में, कौन सी चीज़ आपको बहुत ज़्यादा परेशान करती है। मैं कोशिश करूंगा कि उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको जल्दी से जल्दी दूं। सो मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।